हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो बहुत ही सिंपल और इजी नेक डिज़ाइन है ये। ये देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा। सबसे पहले देखिए, एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे। उसके बाद हम टोटल लेंथ लेंगे। तो जितनी भी लंबाई आपको अपने ब्लाउज़ की तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजिएगा। मैंने यहाँ पर टोटल लेंथ रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के अकॉर्डिंग हम शोल्डर एंड आर्म होल का मेजरमेंट लेंगे। तो शोल्डर लिए हैं मैंने यहाँ पर साढ़े पाँच इंच, यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच पर मार्क करेंगे और आर्म होल लेने हैं पौना छः इंच। इस तरीके से हमने शोल्डर एंड आर्म होल की मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पर हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेंगे। चेस्ट का चौथा भाग होगा यहाँ पर नौ इंच और डेढ़ इंच का मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन। मार्जिन अगर आप चाहें तो दो इंच भी रख सकते हैं। आधा इंच बाहर की तरफ इस तरीके से लेते हुए आपको तिरछी लाइन बनानी है और बाहर वाले लाइन से ही आर्म होल की गोलाई दीजिएगा। तो ये मार्किंग देखिए मैंने इस तरीके से कर दी है। इसके बाद कमर का मेजरमेंट लेंगे। कमर है यहाँ पर तीस इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग कंप्लीट करने के बाद अब हमने इसे कट कर लेना है इस तरीके से। तो देखिए बैक पार्ट मैंने कटिंग कर दिया है, इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लिया है। इसके बाद लूँगी मैं गले का मेजरमेंट। तो नेक विड्थ रखनी है हमें यहाँ पर। नेक की जो विड्थ है वो रख रही हूँ मैं तीन इंच। अगर आप ज़्यादा ब्रॉड नहीं रखना चाहते हैं तो आप ढाई इंच ही लीजिएगा। गले की लंबाई ली है मैंने यहाँ पर ग्यारह इंच, नीचे से नेक विड्थ लिया है साढ़े तीन इंच। और इस तरीके से हमें यहाँ पर चौकोर एक बॉक्स बना लेना है और पान शेप में यहाँ पर ड्रॉ कर रही हूँ। तो मैंने इस गले को ब्रॉड रखा है, मतलब कि ज़्यादा चौड़ाई में से ज़्यादा रखा है। आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको गले की जो चौड़ाई है वो ढाई इंच ही लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरीके से गले की मार्किंग करते हुए कट कर लेना है इसे। तो ये गला मेरा कटिंग हो गया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग पे हमने गले को इस तरीके से यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है। बाहर की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसकी कटिंग कर देनी है। ये देखिए पेपर पेस्टिंग पे मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अस्तर वाला एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और उसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को अटैच कर देना है। इसके बाद अब हमने यहाँ पर दोनों पार्ट को अच्छे से रख लेना है। नीचे मेन कपड़े को रखना है, ऊपर अस्तर वाले कपड़े को रख लेंगे। इस तरीके से पिन लगा देंगे और अब हमने सिलाई लगानी है। तो कॉर्नर की एक सिलाई लगाकर मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को अटैच करेंगे। पहले हमें गले के ऊपर ही सिलाई लगानी है।
नेक के ऊपर मैंने सिलाई लगा दी है। इसके बाद हमने नीचे चारों तरफ से सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर देना है। बाहर की सिलाई लगाते समय आप हाथ से फिनिशिंग करते जाएं ताकि इसके अंदर कोई भी सल या क्रीज बिल्कुल भी ना आए। ये देखिए इस तरीके से फिनिशिंग के साथ मैंने सिलाई लगा दी है। अब हमें पूरा ही एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग करके निकाल देना है। मेन फैब्रिक को हमने अस्तर के बराबर से कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो मैंने कटिंग कर दिया है। और अब मैं पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट यहाँ पर तैयार करूँगी। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाते हुए हमने इसे इस तरीके से अटैच कर देना है। रफ स्टिच लगाकर पेपर पेस्टिंग और अस्तर के कपड़े को मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया है। इसके बाद मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक को कर रही हूँ कटिंग। इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा पार्ट को कटिंग कर देना है और इसे फोल्ड कर लेंगे। साइड में छोटे छोटे कट लगा दिए हैं ताकि इजीली ये फोल्ड हो जाए। इसके बाद हमने इसे फोल्ड कर देना है इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे फोल्ड कर दिया है और इसके बाद पेपर पेस्टिंग वाले पार्ट को हमने नीचे की तरफ रख लेना है और इस तरीके से दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ हमने इसे अटैच कर देना है। एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए हमने इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। ये जो पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट है यहाँ पर हमने इसे कट करना है इस तरीके से और पूरे ही नेक के ऊपर हमने छोटे छोटे से कट लगा देने हैं। कट इस तरीके से हम लगा लेंगे ताकि इजीली ये फोल्ड हो जाए। अब हमें एक सिलाई अस्तर वाले कपड़े को इस तरफ करते हुए लगानी है। नीचे से मार्जिन को भी अस्तर वाली पार्ट की तरफ रखना है और इस तरीके से सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। इसके बाद अब हमने इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से।
एक सिलाई देखिए ऊपर फिनिशिंग की हमने इस तरीके से लगा ली है और नेक हमारा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बन के रेडी हो गया है। इसके बाद हमने प्लेट्स लगानी है। तो सेंटर से फैब्रिक को फोल्ड करना है और चार इंच की लंबाई में हमें प्लेट्स लगा लेनी है। सेम इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ से भी प्लेट्स अटैच करनी है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो नीचे से हमें आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए कमर पट्टी को अटैच कर देना है। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है इस तरीके से। अब हमने कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। तो ये बैक पार्ट हमारा बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। एक डिज़ाइन तैयार करेंगे जो हम नेक के ऊपर लगाएंगे। तो उसे तैयार करने के लिए जो मैंने फैब्रिक लिया है यहाँ पर, इसकी जो लेंथ है वो है दस इंच और ये विड्थ में है लगभग तेरह इंच, बारह, ग्यारह से बारह तेरह इंच तक आप फैब्रिक ले सकते हैं विड्थ में। और इसे डबल फोल्ड करके एक सीधी सी सिलाई हमें लगा लेनी है। इस फैब्रिक को पलट के हम सीधा कर लेंगे और इस तरीके से रखते हुए हमें सेंटर में इसके प्लेट्स डालनी है। तो इसे आपको बो का लुक दे देना है और इस तरीके से यहाँ पर प्लेट्स डाल देनी है। ये देखिए, प्लेट्स लगा लेने के बाद अब हमने यहाँ पर अच्छे से इसे फिनिशिंग दे देनी है। इसके बाद एक पट्टी तैयार करेंगे। तो इसे पलट के हम सीधा करेंगे और इस पट्टी को सेंटर में अटैच कर देंगे। यहाँ पर देखिए आपको इसे उल्टा लगाना है ताकि पलट के ये पट्टी सीधा कर लेंगे हम इसे। जॉइंट जो है इसका वो अंदर की तरफ चला जाएगा। इस तरीके से रखते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और इस पट्टी को आपको इस तरीके से निकाल लेना है। ये देखिए, और इसके ऊपर अच्छे से सेट कर देना है। अगर लूज़ होती है तो आप सुई धागे से इसे टक करके पक्का कर सकते हैं। अब इसे हम अपने ब्लाउज़ के ऊपर अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर आपको इसे इस तरीके से रख लेना है और ऊपर से थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए आपको यहाँ पर आप डेढ़ से दो इंच का ऊपर गैप छोड़ते हुए दोनों तरफ से इसे पिन लगा लें अच्छे से सेंटर से, और अब इसे सिलाई लगाकर पक्का कर दें। इसी तरीके से हमने साइड से भी इसे सिलाई लगाकर पक्का कर देना है और इसी के साथ हमारा ये जो नेक डिज़ाइन है वो बन के रेडी हो गया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग कर देंगे दोनों तरफ से। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।